ईरान की राजधानी तेहरान में हमास की राजनीतिक शाखा के प्रमुख इस्माइल हानिया के घर पर हमला हुआ, जिसमें एक अंगरक्षक समेत इस्माइल हानिया की मौत हो गई। हमास ने भी इस्माइल हानिया की हत्या की बात स्वीकार की है और इसका आरोप इसराइल पर लगाया है। इस बीच एक अमेरिकी अखबार ने दावा किया है कि तेहरान के जिस आवास में हानिया ठहरा हुआ था, वहां गुप्त रूप से एक विस्फोटक उपकरण लाया गया था। अखबार के अनुसार मध्य पूर्व के पांच अधिकारियों ने बताया है कि विस्फोटक को करीब दो महीने पहले आवास में छुपाया गया था। दावे के अनुसार जिस सरकारी आवास में हानिया ठहरा हुआ था, वहां इस्लामिक रिवॉल्यूशनरी गार्ड्स कॉर्प्स का सख्त पहरा था। जिस परिसर में एक भाग में हानिया को ठहराया गया था, उसे नेशात के नाम से जाना जाता है। इससे पहले मंगलवार को ईरान के नए राष्ट्रपति के एक कार्यक्रम में शामिल होने के लिए इस्माइल हानिया तेहरान आया था। उस दौरान उसने ईरान के बड़े नेताओं से भी मुलाकात की थी। अखबार के अनुसार मध्य पूर्व के पांच अधिकारियों ने बताया कि जब यह सुनिश्चित हो गया कि हानिया अपने कमरे में मौजूद है, तो बम को दूर से दागा गया। इस धमाके में हानिया का एक अंगरक्षक भी मारा गया। रिपोर्ट के मुताबिक इस धमाके बाद पूरी इमारत थर्रा गई थी। कुछ खिड़कियां टूट गईं और आवास की बाहरी दीवार का कुछ हिस्सा भी भरभरा कर गिर गया। आगे बताया गया है कि रिवॉल्यूशनरी गार्ड्स के दो सदस्यों ने घटना के बारे में जानकारी दी। अखबार का दावा है कि सबूत के रूप में कुछ तस्वीरें भी मौजूद हैं। आगे बताया गया है कि हानिया अक्सर तेहरान स्थित इस आवास में ठहरने आता था। रिपोर्ट में दावा किया गया है कि सभी अधिकारियों ने नाम न छापने की शर्त पर हानिया की मौत को लेकर संवेदनशील जानकारियां साझा की हैं। आपको बता दें कि ईरान के अधिकारियों और हमास ने बुधवार को कहा था कि हानिया की मौत के पीछे इसराइल का हाथ है। माना जा रहा है कि इसके बाद से मध्य पूर्व में दोबारा संघर्ष शुरू हो सकता है। इसके अलावा गाजा में युद्ध विराम के लिए चल रही बातचीत के बाधित होने का भी खतरा पैदा हो गया है। आपको बता दें कि गाजा में संघर्ष विराम की बात करने वाले प्रमुख नेताओं की सूची में हानिया का नाम प्रमुख था। उधर इसराइल ने आधिकारिक तौर पर हानिया की मौत की जिम्मेदारी नहीं ली है।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।